बच्चों, हम कक्षा बारवी राइनती शास्तो करद्यन करेंगे। इसमें राष्ट निर्मान की चुनोतियों में शर्णार्थी समस्या आज उस करद्यन करेंगे। हमारा देश 15 अगस्त आजाद हुआ। देश के आजाद होने के बाद भारत का विभाजन हो गया। विभाजन के पस्चात नया राष्ट जो अभी अभी बना है। उसकी समक्ष शर्णार्थियों की समस्या एक बहुत बड़ी और महातुकुन समस्या आज हम उसके अध्यन करेंगे। कि शर्णार्थि समस्या है क्या, इसकी प्रभाव क्या थे, इसका परिणाम क्या लिए। तो पड़ते हैं शर्णार्थि समस्या। इस्लामिक रास्ट पाकिस्तान की मांग रखने वाली मुस्लिम लिए भारते स्वतंतरता अधिनियां 1947 की धारा एक में वर्णित दो औप निवेशिक राज्यों की स्थापना के निसार्थ मुस्लिम बहु लोगों को मिलाकर पाकिस्तान के निर्मान से फूनतर संतुस्ट नहीं थी। उसका लक्ष भारत के सभी मुसल्मानों के लिए नए रास्ट कर निर्मान करना था जो इसलिए संभू नहीं था क्योंकि है समुदाय सदीयों से सारी भारत के अलक-अलक प्रांटों में अलप वा बहु संभ्या में निवास करता है। मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान निर्मान के साथ ही भारत में बहुसी समस्यां पैदा कर दी और भारत में निवास कर रहे सभी मुसलमानों को धर्म के नाम पर भारत छोड़ कर पाकिस्तान में आकर बसने कावाहन किया दूसरी ओ पाकिस्तान में निवास कर रहे लाखों हिंदुओं को पाकिस्तान छोड़ने के लिए विवश करना शुरू कर दिया यहीं से संप्रदाइक तनाव बढ़ा जो शर्नार्ती समस्या का कारण रहा अब विभाजन हो गया विभाजन के बाद जो भारत में मुस्लिम थे वो पाकिस्तान जाने लगे और जो पाकिस्तान में बहुत अधिक संख्या में हिंदू थे उनका आगमन भारत में होने लगे भारत का विभाजन भारती इतिहास के सबसे भयंकर त्रासिदी वाली घर्ता थी सदियों से भारत में रहने के वाबजू विभाजन के बाद मुस्लिम हिंदूओं के मध्य भाईचारे की भावना को शत्रुता में बदल दिया कटरपंथी मुसलमानों ने स्थानी मुस्लिमों को साथ लेकर हिंदूओं पर तरह तरह के जुलमों और अत्यचार करने शुरू कर दिये सिंध, पंजाग और बलोचिस्तान में हिंदूओं के मकानों में आग लगाना शुरू कर दी इस्त्रियों के पर अत्याचार बढ़ने लगे इससे भारत और पाकिस्तान संबंधों में बहुत अधिक कतुता आने लगे भारत में पाकिस्तान की सरकार से अपने नागिरिगों की जानमाल की सुरक्षा काईदायत निभाने एवं मुसल्मानों द्वारा हिंदूओं पर अत्याचार को बंद करने की अपील करती हुए या सुझाओ दिया कि शान्ती के साथ साथ हिंदू और मुसलिम वर्गों को इस बात करने निर्लाए करने की चूटते कि वे किस देश में बसना चाहते हैं पर अफसोस की पाकिस्तान ने भारत की अपील की कोई अनुकूल प्रतीक्रिया न देते हुए हिंदूओं पर आतंक का वातरवरन बनाए रखा कटरपंथी मुसल्मान नों ने इस्थानी गुंदों के साथ हिंदूओं पर त्यचार करने शुरू कर दिया वे अपना घर वार जमीन जाए जाए वैसाय संपत्ति और को छोड़कर अपने परिवार सहित भारत की और जो भी सादन उपलब्ध हो सका उसका उप्योग करते हुए भागने लगे भागते हुए परिवारों की अनेक गुंदों मुस्लिम गुंदों द्वारा हत्य करना शुरू कर दी गई जिसके भारत में प्रतिकूल प्रतिक्रिया हुई शर्णार्थी समस्या का स्वरू विभाजन के बाद दोनों देशों ने संप्रदाइक दंगों में शर्णार्थी समस्या को जन्मी दिया सामानी रूप से जब किसी देश के नागरिक, राजनीतिक, बिद्रो, प्रकृति के कहर, युद, आतंकवार, आदित रासदियों से अप्रत्याशित मानवी कार्णों से मजबूर होकर आत्मरक्षा के लिए किसी अन्य देश की सीमा का उलंगन करते हुए वहां शर्ण लेने के लिए विवश हो जाते हैं तो इस तरह के लोगों को शर्णार्थी कहा जाता है तथा इनके विवस्थापन, सुरक्षा, भोजन, आवाज की विवस्था ही शर्णार्थी समस्य कहला थी ये शर्णार्थी अपने देश की स्थिती में सुधार होने पर वापस दीज दिये जाते हैं पर कुछ परिस्थितियों के कारण अपनी जानमाल की सुरक्षा की गैरेंटी अपने वतन में न होने की आशंता से सरण लिए गए देश में ही इस्थाई रूप से अपना निवास करने का निवीदन धरते हैं विभाजन के बाद हुए सामप्रताइक दंगों का स्वरूप अत्यंत विभत्स था पंजाब के प्रथम भारती गवर्नर सरचंदू लाल दिवेदी की अनुसाब केवल इस प्रांत में सवा दो लाख व्यक्तियों को अपनी जान से हाद ध्वाना पर भारत पुमशने वाल जेल गाणियों में लत्पत लाशें बहुत ज्यादा मात्र में थी भारतियों ने यद्रश देखकर प्रतिक्रिया स्वरू भारत के विभिन्य प्रदेशों में मुशलमानों के प्रति दंगे और आगजनी की घटनाएं दोहराने लगे बंगाल के नोवक हाली में कांधी ज इन दंगों का प्रभावया पड़ा कि भारत से भी लाखों संख्या में मुसलमान पाकिस्तान जाने लिए इन सभी मुसलमानों को सुरक्ष्य के साथ रेवगाली से पाकिस्तान सीमर तक पहुंचाने की विवस्था भारत सरकार्य की शर्नार्थियों के रूप में भारत को पहुंचने वाले समुहों को अत्यंत ही दर्गनार इस्थिती का सामना करना पड़ा अनुभों में शरीवी एलुपाध्या ने इस घटना से संबंधित पुस्तक में दिये इन वाक्यों को पहने के लिए किया जा सकता है कि बूरी औरतें अपने बेटों के कंदों का गर्भवती महिलाएं अपने पतियों का सहारा लिये माताएं अपने गूध पीते बच्चों को गोध में उठाए भूके प्यासे बढ़ते चले जा रहे थे सेकणों मील तक चलता था और भी सेकणों मीलों तक चलते रहना था औरतें पुरुष अपने सेरों पर बड़े बड़े गठर लाते हैं जिसमें इन लुटे हुए लोगों की ग्रहस्ती का बचा खुचा सामान होता था कुछ बरतन शिवाजी और गुनूनानक की एक तस्वीर या एक कुरान ये शर्णार्थी हिंदों, मुसल्मान, सिख और अनपड़ किसान थे सबसे खराब हाला तो उन शर्णार्थियों की थी जो कमजोर थे भूके या बूड़े थे और बीच रास्ते में ही दम तोड़ते हुए अपना सफर पूरा ना कर सके अब शर्णार्थी समस्या का क्या प्रभाव पड़ा उसको देखते हैं शर्णार्थी कहीं से आए? उन्हें शर्णिस्थर में आर्थेक सामाजी का राजनी थी भावनात्मक संबेदों से गुजरना पड़ता है उसी तरह शर्णिस्थली बन राजजी को उनके विवस्थापन उनर्वास की समस्या से निपटने ही तो अनुकूल संपत्ति खर्च करते हुए उनकी सुरक्षा विवस्था पर ध्यान देना अनिवार हो जाता है पाकिस्तान से आई शर्णार्थियों से उपजे प्रभाव का अनुभाव निम्नानकित तत्यों के अध्यन से कर सकते हैं पहला शर्णार्थियों के विवस्थापन और उनर्वास से बढ़ा आर्थिक भोज़ पाकिस्तान से विस्थापितों को दिल्ली के बहुत बड़े छेत्र में बनाए गए आस्थाई शिवरों में रखा गया जहां उनके आवास, भोजन, जल, स्वच्छता और सुरक्षा के विशेश प्रबंध किये गए साथ ही पंजाब के कुछ छेत्रों में भी इसी तरह की विवस्था की गए पूर्वी पाकिस्तान से शर्णार्थियों को बंगाल, असम, त्रिपुरा, आजी प्रोदेशों में बसाया गया इन सब विवस्थाओं में भारत को अताहध धनराशी खर्च करनी पड़ी जो भविश्य में उसकी आर्थी किस्तिती कमजोर होने का कारण बने दूश्रा है शर्णार्थियों द्वारा पाकिस्तान में छोड़ी गई संपत्तियों की शतिपूर्थी की समस्या व्यवस्थापन मानकों के साथ भारस सरकार के शर्णार्थी व्यवस्थापन एवन उनर्वास मंत्राले द्वारा शर्णार्थियों द्वारा पाकिस्तान में छोड़ी गई संपत्तियों के आकड़े प्रमानों सहे देकत्रित करना शुरू किया आकणों से पता चला कि लगबख एक करो गैर मुस्लिमों को पाकिस्तान में लगबख पचास हजार लाख रुपियों की चल अचल संपत्ती छोड़कर भागना पड़ा इसी तरफ भारत से पाकिस्तान के रुस्लीम भारत में अपनी दस हजार लाक रुपी की जाजा छोड़कर पाकिस्तान दे भारत में पाकिस्तान में छोड़ीगी संपत्ती का अंकलन पेश कर उसे छती पूर्ती की मांगी पाकिस्तान ने भी अपनी और से शती पूर्ती के आपने भारत को संपे दोनों सरकार की अधिकारियों की प्रिथम बैठक 29 अगस्त 1947 को भी दोनों सरकारों ने एक दूसरे के द्वारा संपे गए आँखों के सत्यापन के लिए समझ देने पर सहमती पनाई इस पर कोई निर्ने लेने पर सालों लग गए अन्त में 1955 में दोनों पेशों के मद्दिक समझोता हुगा जिसमें एक दूसरे के यहां के बैंकों या लौकरों में जमाखातों के इस्थानांतरन किये जाने की सहमती साथ ही एक दूसरे के हाँ छोड़ी गई चल अचल संपत्ती का आकलन शर्णार्थियों को मुआवजे के रूप में दिया जाना स्विकार किया गया तीसरा है नहरों ल्याकत समझोता दौनों देशों के प्रधान मंत्रियों ने अप्रेल 1950 के मर्द एक समझोते के अंतरगर दौनों देशों ने अपने यहां निवास कर रहे अलप संख्यकों की जान की सुरक्षा और विकास की सामान अवसर के समयधाने का धिकार प्रधान किये जाएंगे पाकिस्तान अलप संख्यक के हित्तों का संद्रक्षन करने में असफल रहा चोंती और सबसे बड़ी शर्णार्थी समस्या थी पुनरवास की पाकिस्तान में से भारत आए गैर मुस्लिम शर्णार थी जिन में सिख और हिंदू सिंधी प्रधान थे पंजाब, दिल्ली, मुंबई शेहरों के आसपास बज़ गए भारतियों के साथ शीक रही घुल मिल गए थी पर पाकिस्तान गए मुसल्मानों को अनिक कस्ट उठाने पड़े पंजाबी मुसल्मान तो लाहोर के आसपास के छेत्रों में बज़ गए और उन्होंने शीक रही पाकिस्तान की संस्कृति और भाषा से सामन्जस से बना लिया किन्तो उत्तरपदेश, बिहार, गुजराद, हैदराबाद से गए मुसल्म शेर्णार्थी, कराची और उससे लगे सिंध प्रांत में बसाए गए वहां की सांस्कृतिक और भाषाई प्रस्ट भूमें से सामन्जस से नहीं बैठाता है पाकिस्तान ने उन्हें आज भी मुझा है या शर्णार्थी कहा जाता है वे आज भी अपने राजनीतिक अधिकारों के लिए संगरशुरत है पाक में आज भी अल्पसंख्यत हिंदू और इसाई समाज अपने उपर निरंतर हो रहे है अत्याचारों से प्यूडित होकर भारत में शर्ण लेने आ रहे है ताजे आकड़ों के अरुसार राजिस्थान और बंजार की बागाव ओर्डर से प्रति दिन 25 परिवाद तीर्थ यात्र कवीज़ा लेकर भारत आ रहे हैं और समय समाथ होने पर पाकिस्तान नहीं लौट रहे विश्व के समाचार पत्रों में इस तरह के समाचार प्रकाशित होने पर स्वयम पाकिस्तान के तत्कालिन रास्ट पतार पती जरदारी ने सिंध सरकार से हिंदों की सुरक्षा और उनके यहां से पलायन को रोकने ही तूँ आवश्यक मानवी कदम उठाने का निर्देश द शर्नार्थी समस्य में बंगलादेश का संकर भारत को दूसरी बार शर्नार्थी समस्य के साथ सामना तथा पूर्वी पाकिस्तान के हिस्से जो आज बंगलादेश कहा जाता है में पाकिस्तान के विरुद प्रारम जन आंदोलन के समय करना पड़ा है 1970 में पाकिस्तान के ताना शहर रास्ट पती आया खां के अत्याचारों से पूर्व पाकिस्तान की जनता इतनी परेशान हो गई थी कि उसने आवामी लीग के प्रमुक किशेख मुजीब और रह्मान के नेतरत्व में ताना शाह के विरुट एक आंदोलन प्रारंब कर दिया था अंदोलन को कुचलने के लिए सैनिक शक्ति का प्रयोग किया गया सैनिकों द्वारा बहुत से अमानवे कारिवाही की गई और इस अमानवे कारिवाही से बशने के लिए आतंकित लाखो बंगलादेशी भाग कर भारत में शरण मेलने के लिए भारत ने अचानक उत्पर्ण शर्णार्थी समस्या से बशने के लिए पाकिस्तान को अपने नागरिक वापस लेने का नुरोत किया पर पाकिस्तान द्वारा अंसुनी करते ने और उसके सैनिकों द्वारा सीमा रक्षक भारती सैनिक तुकडियों पर गोलबारी जारी रखने से मजबूर होका भारत को 1970 और 1971 में सैनिक कारिवाही करने पड़ी और पूर्वी पाकिस्तान को स्वतंत्र कर नए रास्ट बंगला बंगला देश को जन्म दिया भारत वा पाकिस्तान के अमर्दी दो जुलाएं 1972 को शेमला समझोता हुआ जिसकी अंतर गयत पाकिस्तान में बंगला देश को नए रास्ट के रूप में मानेता दी और बंगला देश के प्रधान मंत्री ने बंगाली शर्णार्थियों को धीर अपने देश में गुला लिया और शर्णार्थी समाथिया हल होगी बच्चोंशेमला समझोता परिक्षय में आता है दो नंबर का प्रेश्ट सियरे इसके बाद है अल्प संख्यकों की समस्यय के देश के विभाजन के उपरांथ दॉनों देशों में सांख्यकों की समस्यय बनी रही भारत में हिंदू और सिख विभाजन के बाद भी वहां के नागरिथ वाने रहें पाकिस्तान को तो ही अपना देश माना इनकी जनसंख्या विभाजन के बाद देश की कुल जनसंख्या की बारत प्रतिशत थी बारत के संविधान में बारत को एक पंथ निर्पेक्ष या धर्म निर्पेक्ष राजिगोशित किया गया तथा अल्प संख्यों की भातित मुसलिफ अल्प संख कोबिन सम्मिधान में शेक्षनिक वासास्त्रतिक अधिकार पदान कहेंग हैं। साथी भारत की सभी नागरिकों को बिना किसी भेद्भावू की समानाधिकार पदान केऊं। निश्करश चया है कि भारत में अल्प संक्यात पाकिस्तान की तुलिन में अधिक सहच अनुपव कर रहे हैं फिर भी आजाद भारत में समय समय पर होने वाले हिंदू मुस्लिम जगडे कही न कही विभाजन की मानसिक्ता से प्रभाविक होते हैं इस प्रकार यह इसपस्ट होता है कि विभाजन के परिणाम काफी दुखत थे सामप्रदाइक दंगे हुए लोग घर से बेघर होको शैनार्थी बने उनके इक्षा के विरुद सब कुछ छोड़कर इधर उधर जाने पड़ा इन संघर्षों के साथ प्रतीस परधी राजनितिक हित जुड़े थे भारत ने काफी समजदारी से इस रास्टे चनौती का सावना किया और उसका समधान किया